लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। नागरिकता संशोधन कानून को लेकर हुई हिंसा में पाए गए आरोपियों के खिलाफ सख्त कदम उठाए जा रहे हैं। लखनऊ में CAA को लेकर हुई हिंसा में पाए गए आरोपियों पर सख्ताई बरती जा रही है। हिंसा के आरोपियों की फोटो वाली होर्डिंग लखनऊ के हजरतगंज चौराहे पर लगाई गई है। गुरुवार देर रात लगाई गई ये होर्डिंग जिला प्रशासन के द्वारा लगवाई गई है। मजिस्ट्रेट की जांच में हिंसा में दोषी पाए गए लोगों की फोटो इस होर्डिंग पर छापी गई है। साथ ही लिखा है कि सभी से हिंसा में हुए नुकसान की भरपाई की जाएगी। ये होर्डिंग उन थाना क्षेत्रों में लगाई गई है जहां पर हिंसा हुई थी। डीएम अभिषेक प्रकाश के अनुसार कोर्ट से आदेश जारी होने के बाद 30 दिन के भीतर हिंसा में दोषी पाए गए लोगों को धनराशि जमा करानी होगी, अन्यथा उनकी संपत्तियां कुर्क कर हिंसा में हुए नुकसान की भरपाई की जाएगी। दरअसल 19 दिसंबर को uttar pradesh की लखनऊ में नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में 10,000 लोग सड़कों पर उतर आए थे। इस दौरान शहर में तोड़फोड़ और आगजनी की घटनाओं को अंजाम दिया गया था। आरोपियों के खिलाफ दर्ज मुकदमे के आधार पर शहर के तीन क्षेत्रों की कोर्ट से अलग-अलग निर्णय सुनाया गया। खदरा और डालीगंज में हुई हिंसा पर एडीएम टीजी हजरतगंज और परिवर्तन चौक पर एडीएम सिटी पूर्व, Qaiserbagh और Thakurganj में हुई हिंसा पर दर्ज मुकदमों के बारे में एडीएम सिटी पश्चिम की कोर्ट से फैसला सुनाया जा चुका है। वहीं CAA के विरोध में घंटाघर पार्क में बिना अनुमति के हो रहे प्रदर्शन के दौरान उपद्रव मचाने वाले आरोपी साहिल उर्फ मोहम्मद शादिक खान को गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि 9 फरवरी को घंटाघर पार्क पर सोशल मीडिया के जरिए भारी भीड़ जुटाई गई थी। पुलिस के रोके जाने पर प्रदर्शनकारी पुलिस से भिड़ गए थे। इस मामले में साहिल की तलाश की जा रही थी।